कर्नाटक विधानसभा चुनाव के बाद अब मध्य प्रदेश का चुनाव होगा। यहाँ पर नेतागण जो उम्मीदवार है वो जोर शोर से तैयारियों में लगे हुए हैं। छिंदवाड़ा जिले में कांग्रेस और भाजपा के नेता अपना वर्चस्व बनाने में लगे हुए हैं। हम आपको बताते हैं कि छिंदवाड़ा जिला की चौरई विधानसभा के बारे में यहाँ पर दोनों ही पार्टी के कांग्रेस और भाजपा के नेता हर कार्यक्रमों को बड़ी ही धूम से मना रहे हैं।
चाहे जन्मदिन हो या शादी समारोह, दोनों पार्टी के नेतागण जनता के बीच पहुंचकर जनता को बड़े बड़े वादों का आश्वासन दिखा रही हैं। अभी अभी कांग्रेस के दिग्गज वर्तमान विधायक सुजीत सिंह चौधरी का जन्मदिन कांग्रेसियों ने बड़ी ही धूमधाम से मनाया है। तो चौरई क्षेत्र की जनता को लग रहा है कि फिर से सुजीत सिंह चौधरी को ही पार्टी मैदान में उतार सकती है। इधर भाजपा में भी कोई कसर नहीं छोड़ी जा रही है। भाजपा से पूर्व कैबिनेट मंत्री चौधरी चंद्रभान का जन्मदिन 22 मई को है और सूत्रों से जानकारी लग रही है कि बड़ी संख्या में चौरई विधानसभा की जनता चौधरी चंद्रभान के जन्मदिन में शामिल होंगे। भाजपाइयों से जानकारी लग रही है कि 22 मई को चौधरी चंद्रभान के जन्मदिन के उपलक्ष्य में निशुल्क नेत्र शिविर, निशुल्क ऑपरेशन, निशुल्क इलाज जैसी कई समस्याओं से लोगों को लाभ दिया जाएगा। इस प्रकार से दोनों पार्टी में जो रुझान चल रहा है बड़ा ही विचित्र है। चौरई क्षेत्र की जनता से सनसनी फैल गई है कि क्या पार्टी चौरई विधानसभा में भाजपा से चौधरी चंद्रभान सिंह और कांग्रेस में सुजीत सिंह चौधरी को चुनाव लड़ा सकती है। ऐसा अंदाजा लगा रहे हैं कि दोनों पार्टी के कैंडिडेट का कहना है कि हम अपनी मर्जी से चुनाव मैदान में नहीं उतरेंगे, यदि पार्टी मैदान में उतारेगी तब ही चुनाव मैदान में आएंगे। INBCN NEWS में ऐसे ही बने रहिए। हम आपको अगली कड़ी में भाजपा और कांग्रेस के चौरई विधानसभा में अपना वर्चस्व बनाने वाले दिग्गज नेताओं से रूबरू करवाएंगे। अब देखना ये है कि पार्टी किसे चुनाव मैदान में उतारेगी या फिर भाजपा और कांग्रेस से कोई अन्य उम्मीदवार भी होंगे। चौरई से संवाददाता राजेश उइके की रिपोर्ट।